Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों, आप सबकी डिमांड पर मैं लेकर आ गया हूं पूरे अक्टूबर माह के टॉप 70 करंट अफेयर्स क्वेश्चंस। दोस्तों, आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर पूरे अक्टूबर महीने के आप most important current affairs question video बना दीजिए, तो वीडियो लेकर आ गया हूँ। आप इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक जरूर देखिएगा। यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं दोस्तों तो आपके वनडे एग्जाम जो SSC, बैंकिंग, रेलवे किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए अक्टूबर महीने का पूरा करंट अफेयर्स बिल्कुल कवर हो जाएगा। इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला दोस्तों। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोस मिलती रहे। साथ में वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करके सपोर्ट जरूर करिएगा। इस वीडियो में टारगेट है दस हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो यदि अच्छी लगे तो लाइक करें, इस वीडियो को शेयर भी कर दें अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। ठीक है, तो शेयर भी करेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ में बनाता हूँ, उसको आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों अक्टूबर महीने का करंट अफेयर्स। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आगामी एग्जाम्स के लिए। चलिए पहला क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई के नए चेयरमैन के रूप में किसे चुना गया है? दोस्तों पीटीआई के नए अध्यक्ष रूप में चुना गया है एन रवि को, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए आपको बता दें प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष रूप में एन रवि को चुना गया। यहाँ पे आपको बता दें पीटीआई भारत की प्रमुख समाचार संस्था है। ठीक है, पीटीआई जो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया भारत की प्रमुख समाचार संस्था है, इसकी स्थापना कब हुई थी पीटीआई की? 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब हुई थी पीटीआई की स्थापना? 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसकी स्थापना हुई थी। तो ये आपको याद रखना। इसके अलावा स्थापना भी पूछा जा सकता है। ठीक है, नियुक्तियों से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ये जरूर याद रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया गया है? दोस्तों निम्नलिखित राज्यों में भारत का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया गया है मध्य प्रदेश में, एमपी में। ठीक है, मध्य प्रदेश में भारत का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया गया। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। और एमपी में कान्हा नेशनल पार्क स्थित है जो भारत एमपी का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। उसके अलावा एमपी को सोया स्टेट, नदियों का मायका, टाइगर स्टेट कहा जाता है। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना एमपी से रिलेटेड भी। तो भारत का पहला मकई महोत्सव किस किस राज्य में आयोजित किया गया? मध्य प्रदेश में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगती है क्वेश्चन तैयार करने में, टाइप करने में। ठीक है, पूरे दोस्तों दो, दो से तीन दिन लगते हैं पूरी वीडियो तैयार करने में। प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर करके सपोर्ट जरूर किया करें दोस्तों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों में से भारत का पहला गुड समरिटन्स बिल लागू हुआ है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कर्नाटक में। ठीक है, देखिए आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एक ऐसे विधेयक यानी गुड समरिटन्स बिल को मंजूरी दी है जो कर्नाटक में ऐसे लोगों को संरक्षण प्रदान करेगा जो दुर्घटना पीड़ितों को जरूरत के समय आपात चिकित्सीय मदद जो है मुहैया कराते हैं। ठीक है, तो भारत का पहला गुड समरिटन्स बिल लागू हुआ है कर्नाटक में। अब दोस्तों यहाँ पे कर्नाटक की बात हो रही है तो कर्नाटक से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ, हालांकि मैं कई बार रिवाइज कर चुका हूँ आपको करंट अफेयर्स वीडियोज़ में। एक बार फिर से बता दूँ, देश का पहला इजराइल इनोवेशन सेंटर कहाँ खोला गया है? ये बेंगलुरु में खोला गया है। ठीक है, बेंगलुरु में।
उसके अलावा कर्नाटक में रामन अनुसंधान संस्थान है, भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है बेंगलुरु को, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र है और जो कर्नाटक का लोक नृत्य है दोस्तों वो है यक्षगान। और कर्नाटक में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, ठीक है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। और भारत का सबसे ऊंचा झरना जो है दोस्तों जोग या गरसोप्पा, ये कहाँ स्थित है? कर्नाटक में ही। और कर्नाटक के वर्तमान में गवर्नर है वाजुभाई वाला और सीएम है एच डी कुमार स्वामी, ठीक है। तो निम्नलिखित राज्यों में भारत का पहला गुड समरिटन्स भी लागू हुआ है कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश में तीरंदाजी विश्व कप 2018 आयोजित किया गया था? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तुर्की में। देखिए दोस्तों आपको पता है तुर्की के सैमसन में खेले गए तीरंदाजी वर्ल्ड कप के खिताबी मुकाबले में भारतीय तीरंदाज दीपिका कुमारी ने कांस्य पदक और अभिषेक वर्मा ने व्यक्तिगत मुकाबले में कांस्य पदक और मिश्रित टीम में भी वर्ग में भी अभिषेक वर्मा ने ज्योति सुरेख सुरेखा बी के साथ मिलकर टीम को रजत पदक दिलाया है। और इस बता दें कि इस इस तरह कुल तीन पदक भारत के खाते में आए हैं, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किस देश में तीरंदाजी विश्व कप दो अठारह आयोजित किया गया? ये आयोजित किया गया तुर्की में। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ फाइल सेंड कर दूंगा आपको। टेलीग्राम चैनल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर क्लिक करके आप जो तो ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपके पास टेलीग्राम नहीं तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा युवा ओलंपिक खेलों में भारत का ध्वजवाहक था? दोस्तों युवा ओलंपिक गेम्स में भारत के ध्वजवाहक थे मनु भाकर, ठीक है, मनु भाकर, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि मनु भाकर जो हैं ये झज्जर हरियाणा की हैं और राष्ट्रमंडल खेल दो अठारह में उन्होंने दस मीटर एयर पिस्टल में स्पर्धा में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, मनु भाकर ने। तो युवा ओलंपिक खेल में भारत का ध्वजवाहक कौन था? मनु भाकर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मेडिसिन के क्षेत्र में निम्नलिखित में किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया है? दोस्तों मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार ये दिया गया है जेम्स पी एलिसन और तोसोकू होंजो को, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो जेम्स पी एलिसन और तासाकू होंजो को, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि इस बार दुनिया का ये सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार संयुक्त रूप से अमेरिका के जेम्स पी एलिसन और जापान के तासुकू होंजो को दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही नोबेल प्राइज़ की, तो नोबेल प्राइज़ से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता देते हैं। Nobel prize Alfred Bernhard Nobel की स्मृति में प्रत्येक वर्ष दस दिसंबर को नोबेल फाउंडेशन द्वारा वितरित किया जाता है, लेकिन इसका अनाउंसमेंट पहले हो जाता है। आपको बता दें कि उन्नीस सौ एक से शुरुआत हुई थी नोबेल पुरस्कारों की। भौतिक शास्त्र, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और शांति, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और शांति, पांच विषयों में दिया जाता था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा 1969 के बाद अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स विषय शामिल होने के बाद कुल छः क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिए जाते हैं, तो ठीक है, तो टोटल छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं। और आपको बता दें कि इंडिया से लास्ट टाइम में कैलाश सत्यार्थी को मिला था 2014 में, शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था बाल अधिकारों को प्रोत्साहन करने हेतु, और इनका जो एक आंदोलन था बचपन बचाओ आंदोलन उन्नीस सौ अस्सी में शुरुआत हुई थी, तो कैलाश सत्यार्थी को मिला था संयुक्त रूप से मलाला यूसुफजई के साथ, ठीक है। तो मेडिसिन के क्षेत्र में निम्नलिखित में से किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया है? जेम्स पी एलिसन और तासुकू होंजो को संयुक्त रूप से दिया गया, अमेरिका के हैं। ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और नोबेल प्राइज से रिलेटेड मैं ट्रिक के ट्रिक से जो है वीडियो बना चुका हूँ, उसमें पूरे ट्रिक के माध्यम से आपको याद कराया हूँ। यहाँ पे आई बटन में अभी लिंक आएगी तो उस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन दोस्तों, बरहम साली किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? दोस्तों बरहम साली राष्ट्रपति चुने गए हैं इराक के, यानी ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों इराक इराक की संसद ने बरहम साली को देश का नया राष्ट्रपति चुना है और दो अक्टूबर को उनके नाम का ऐलान किया। बता दें दो हज़ार तीन के बाद से इराक में राष्ट्रपति कुर्द समुदाय से और प्रधानमंत्री शिया समुदाय से बनते आए हैं। ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भौतिकी के क्षेत्र में दो हज़ार अठारह का नोबेल पुरस्कार विजेता कौन नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी स्कोच कुमाऊ नहीं है, जबकि आर्थर आस्किन, जेरार्ड मैरो और डोना स्क्रिडलैंड। देखिए आपको बता दें भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में साल दो हज़ार अठारह के नोबेल पुरस्कार की घोषणा अक्टूबर में कर दी गई थी और इस मौके पर अमेरिका के आर्थर आस्किन को ऑप्टिकल चिमटी के आविष्कार के लिए जो तो पुरस्कार किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे Arthur Ashkin, Gerard Mourou, Donna Strickland को मिला है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का सबसे बड़ा ग्लोबल स्किल पार्क निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? दोस्तों भारत का सबसे बड़ा ग्लोबल स्किल पार्क स्थित है भोपाल में, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में ग्लोबल स्किल पार्क परिसर की स्थापना की जाएगा, जहां लगभग बीस हज़ार लोगों को लाभान्वित होने की उम्मीद है। दोस्तों आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सेलेक्टेड क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स के हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों भारतीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया है मदन भीमराव लोकुर को। ठीक है, मदन भीमाराव लोकुर को। देखिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश मदन भीमाराव लोकुर अब राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष बन गए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, रसायन विज्ञान दो हज़ार अठारह में नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित में किस क्षेत्र में दिया गया है? तो दिया गया एंजाइम अनुसंधान के लिए। ठीक है, ऑप्शन डी। आपको बता दें कि अमेरिकी वैज्ञानिक फ्रांसेस अर्नाल्ड, जॉर्ज स्मिथ तथा ब्रिटिश अनुसंधानकर्ता ग्रेगरी विटर ने विंटर ने तीन अक्टूबर को रसायन विज्ञान नोबेल पुरस्कार जीता और इस बार एंजाइम अनुसंधान के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में कहाँ छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल आयोजित किया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन बी गोवा में। ठीक है, देखिए गोवा खेल प्राधिकरण ने छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों की तारीख तय कर दी है और अगले साल गोवा में तीस मार्च से चौदह अप्रैल तक पैंतीसवें राष्ट्रीय ये खेल आयोजित किए जाएंगे। ठीक है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल आयोजित किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, आईसीआईसीआई बैंक के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया संदीप बख्शी को। किसको? संदीप बख्शी को। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि आईसीआईसीआई बैंक की सीईओ चंदा कोचर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। बता दें उनके खिलाफ वीडियो वीडियोकॉन के लोन मामले में जांच चल रही है और आईसीआईसीआई बैंक ने संदीप बख्शी को नया एमडी और सीईओ बनाया है और उनको पाँच साल के लिए इस पद पर नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी संदीप बख्शी। अगला क्वेश्चन, दो हज़ार अठारह के लिए नोबेल शांति पुरस्कार किस व्यक्ति को दिया गया है? दो हज़ार अठारह के लिए नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है। इसका राइट आंसर आएगा दोस्तों ऑप्शन सी ए और बी, यानी डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि युद्ध और सशस्त्र संघर्ष के हथियार के रूप में यौन शिक्षा के उपयोग को समाप्त करने उनके प्रयासों के लिए डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को संयुक्त रूप से नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, शांति का नोबेल तो हर एग्जाम में पूछा ही जाएगा, इसलिए आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, October 2018 में किस किस्म के आम को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराष्ट्र का अल्फांसो, यानी ऑप्शन सी। देखिए आपको बता दें, कोंकण के रत्नागिरी और सिंधु दुर्ग जिले के सहित आसपास के अल्फांसो आम को जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग प्राप्त हुआ है, यानी जीआई यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन। बता दें कि जीआई टैग उन उत्पादों पर किया जाता है जिनके पास एक विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति होती है और उस उत्पत्ति के कारण गुण या प्रतिष्ठा होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र का अल्फांसो। क्वेश्चन नंबर 16 है, October 2018 में किसे उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है आर एन रवि को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संयुक्त खुफिया समिति के पूर्व चेयरमैन जो है आर एन रवि को उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया और वह एनएसए अजीत डोभाल को रिपोर्ट करने वाले तीसरे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार होंगे, ठीक है। तो सुरक्षा सलाहकार वर्तमान में कौन है? राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार वर्तमान में अजीत डोभाल है और उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त आर एन रवि को। निम्नलिखित में से किस शहर, निम्नलिखित शहर में कहाँ भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर स्थापित किया जाएगा? ठीक है दोस्तों पटना में, ठीक है, बिहार की राजधानी पटना में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस देश ने अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2018 प्रतियोगिता जीती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए इंडिया ने। देखिए आपको बता दें ढाका में खेले गए October में 7 October को एशिया कप अंडर 19 के फाइनल मुकाबले में भारत ने श्रीलंका को 144 रन से हराकर खिताब अपने नाम किया, ठीक है, श्रीलंका को हराया है। तो किस देश ने under 19 Asia cup cricket cup 2018 जीत लिया है? भारत ने। अगला क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार 2018 निम्नलिखित में से किसे, किसे दिया गया है? ए और बी यानी पॉल रोमर और विलियम नॉर्डहास को। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बता दें कि रॉयल स्वीडिश एकेडमी ने इकोनॉमिक्स के लिए 8 October को जलवायु परिवर्तन और आर्थिक विकास पर खोज के लिए विलियम द नोर्डहास और पॉल एम रोमर को 2018 का अर्थशास्त्र नोबेल सम्मान देने की घोषणा की गई, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, जलवायु परिवर्तन और आर्थिक विकास पर खोज के लिए दिया गया है ये। और आपको बता चुका हूँ अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत हुई थी 1969 से, ठीक है, 1969 से, तब से छः क्षेत्रों में दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का नया सॉलिसिटर जनरल कौन है? दोस्तों भारत का नया सॉलिसिटर जनरल बन गए तुषार मेहता, ठीक है, सॉलिसिटर जनरल। अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को भारत के नए सॉलिसिटर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया है और वे 30 जून 2020 तक इस पद पर रहेंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जो भारत के अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया वो के के वेणुगोपाल, ठीक है, के के वेणुगोपाल। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2018 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2018 में भारत की rank 103, most important question है ये। बता दोस्तों कि इसमें जो है तो ये पता चला कि भारत 2018 सर्वे में शामिल विश्व के 119 देशों में 103 स्थान पर है, ठीक है, टोटल 119 कंट्री थी इसमें 119।
अगला क्वेश्चन है, मानव पूंजी सूचकांक दो अठारह रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक सौ पंद्रह, ठीक है। विश्व विकास रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस में कहा गया था कि बच्चों के जीवित रहने की संभावना और स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे पैमाने पर भारत एक सौ सत्तावन देशों की सूची में एक सौ पंद्रहवें स्थान पर है, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार के विरोध के लिए न्यू अकादमी पुरस्कार किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मैरिसी कोंडे। इस बार आपको बता दें कि इस बार जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है, तो बारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को ग्वाडेलूपियन लेखक जो है मैरिसी कोंडे को नोबेल साहित्य पुरस्कार के विरोध में एक वैकल्पिक पुरस्कार जिस जीता, इस पुरस्कार को साहित्य में न्यू अकादमी पुरस्कार का नाम दिया गया, ठीक है, न्यू अकादमी पुरस्कार। तो ये भी आपको याद रखना है, मैरिसी कोंडे ये ग्वाडेलूपियन लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश ने सुल्तान ऑफ जोहर कप दो हज़ार अठारह जीता है? ग्रेट ब्रिटेन ने, ऑप्शन बी, ठीक है। आपको बता दें हॉकी में ग्रेट ब्रिटेन, बहरू मलेशिया में सुल्तान ऑफ जोहर कप दो हज़ार अठारह जीता है, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य दुनिया का पहला पूर्ण जैविक कृषि राज्य बन गया है? ये बन गया है दोस्तों Sikkim, option A, most important question है ये, सिक्किम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से किस टेनिस खिलाड़ी ने शंघाई मास्टर दो हज़ार अठारह जीत लिया है? जीत लिया नोवाक जोकोविच ने, ठीक है, शंघाई मास्टर्स। आपको बता दें कि सार्बिया के हैं नोवाक जोकोविच ने चौदह अक्टूबर को शंघाई मास्टर खिताब अपने नाम कर लिया है। और दोस्तों आपको बता दें कि जोकोविच ने तीन साल बाद एक खिताब जीता है और उन्होंने रिकॉर्ड चौथी बार चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है, ठीक है। तो किस टेनिस खिलाड़ी ने शंघाई मास्टर मास्टर दो हज़ार अठारह जीता? नोवाक जोकोविच। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, यमन के राष्ट्रपति के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नामित किया गया है? तो यमन के राष्ट्रपति ने नए प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया है Maeen Abdul Malik Saeed, option A, ठीक है, मैनी अब्दुल मलिक सईद। यमन के जो राष्ट्रपति हैं आबिल रब्बो मंसूर हादी ने देश के प्रधानमंत्री अहमद बिन डागर को बर्खास्त कर दिया और राष्ट्रपति ने मईन अब्दुल मलिक सईद को नया प्राइम मिनिस्टर जो है नामित किया है, ठीक है, option A. Question number twenty eight है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, यह पक्का पूछा जाएगा। निम्नलिखित में से किसने दो हज़ार अठारह के लिए मैन बुकर पुरस्कार जीता है? तो ये दोस्तों राइट आंसर होगा एना बंस। यहाँ पे याद रखिए कि आयरलैंड की लेखिका है ये और उनकी किताब जो है मिल्क मैन के लिए प्रतिष्ठित मैन बुकर अवार्ड दो हज़ार अठारह सम्मानित किया गया है और बुकर पुरस्कार जीतने वाले वंश को पचास हज़ार पाउंड का नगद राशि जो है मिलेगी, ठीक है। तो मैन बुकर पुरस्कार, मैन बुकर प्राइज दो हज़ार अठारह किसे मिला है? एना बंस, आयरलैंड की है। उनके पुस्तक याद रखिएगा मिल्कमैन, नोबेल मिल्कमैन। ये तीन चार फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत की रैंकिंग क्या है? फिफ्टी एट्थ, ठीक है, अंठावन। देखिए वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत पहले स्थान पर अमेरिका, जबकि भारत इसमें अंठावन नंबर पर है। बता दें कि एक सौ चालीस अर्थव्यवस्थाओं की सूची में अमेरिका के बाद दूसरे स्थान पर सिंगापुर और तीसरे स्थान पर जर्मनी है, ठीक है। फर्स्ट नंबर पर अमेरिका, सेकंड पर सिंगापुर, थर्ड पर जर्मनी और भारत का स्थान है फिफ्टी एट।
थर्टी नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में किस शहर का नाम बदलकर प्रयागराज कर दिया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इलाहाबाद का बदलकर नाम बदलकर प्रयागराज कर दिया गया है, जो कि गंगा यमुना की संगम नगरी है, प्रयागराज के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत का पहला धूम्रपान मुक्त राज्य बनने के लिए तैयार है? ये राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केरला। देखिए, केरल अब देश में पहला धूम्रपान मुक्त राज्य बनने जा रहा है। राज्य के ज़्यादातर गांवों, कस्बों और शहरों का लक्ष्य लगभग हासिल किया गया है। ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, केरल भारत का पहला धूम्रपान मुक्त राज्य बन गया है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? ये किया है चीन ने। ठीक है, ऑप्शन बी, चीन ने विश्व का सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जो डेढ़ टन तक, टन तक भार ढो सकता है। इस ड्रोन का नाम क्या है? फीहोंग 98, फीहोंग 98 है, जिसका विकास China academy of aerospace electronics technology ने किया है। ठीक है, निम्नलिखित गांवों में से किसे 2018 का सर्वेक्षण में सब, सबसे विकसित माना गया है? राइट आंसर है कुलगोड़। देखिए, आपको बता दें कि ग्रामीण विकास मंत्रालय के सर्वेक्षण के निष्कर्षों के मुताबिक कर्नाटक में है कुलगोड़ के बेलगामी जिला देश का सबसे अच्छा और विकसित विकसित गांव है। ठीक है, तो निम्नलिखित गांवों में से किसे 2018 का सर्वेक्षण सबसे विकसित माना गया है? कर्नाटक का कुलगोड़। ठीक है, कर्नाटक में कुलगोड़ बेलगामी जिला। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निम्नलिखित संगीतकारों में से किसे हृदयनाथ पुरस्कार दो हज़ार अठारह सम्मानित किया गया है? Mohammad Zahar Khayyam Hashmi, option C. Bharat और जापान के बीच धर्म गार्जियन दो हज़ार अठारह संयुक्त सैन्य अभ्यास निम्नलिखित में किस स्थान, किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो किया जाएगा मिजोरम में। देखिए, आपको बता दें भारत और जापान सैन्य सहयोग को बढ़ावा देने के लिए प्रथम संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन दो हज़ार अठारह का आयोजन के मिजोरम में होगा और इस सैन्य अभ्यास में पारंपरिक समझ विकसित करने और एक दूसरे की सेनाओं के प्रति सम्मान भाव उत्पन्न करने में काफ़ी मदद मिलेगी। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, इसलिए मैं इसको यहाँ पे एंड कर रहा हूँ। इसका सेकंड पार्ट यदि आप लोग कमेंट करेंगे आपको ये वीडियो कैसी लगी, यदि आप लोग हज़ार लोग कमेंट करेंगे और यदि टारगेट है दस हज़ार लाइक्स का, यदि आपने आज पूरा कर दिया इस टारगेट को, और तो मैं आपके लिए शाम तक वीडियो अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो फटाफट यदि आपको सेकंड पार्ट चाहिए दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं, अपना सुझाव जरूर दें ताकि मैं जल्दी जल्दी अपलोड कर सकूं, और वीडियो लाइक कर दें। प्लीज़ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पे पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। Instagram पे आप हमें फॉलो जरूर कर लें, online Study Point नाम से आईडी है, वहाँ पे भी मैं डेली शेयर करता हूँ कुछ क्वेश्चंस। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें। चलिए, thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।